आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं doctor B R Ambedkar university का कंप्लीट admission process, कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे ऑफर होते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, सिलेक्शन कैसे होता है, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली, जो कि सेशन 2024 के पर्पज से बनाई जा रही है। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को admission process related, career counselling, mentorship, preparation सब कुछ मिलने वाला है। तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। सो देखते हैं doctor B R Ambedkar university basically आपको क्या क्या प्रोवाइड करता है दिल्ली के अंदर। तो ये एक state government university, state government में क्यों बार बार जोर देना उस चीज़ पे, क्योंकि दिल्ली की स्टेट गवर्नमेंट की एक पॉलिसी है जो कि यूनिवर्सिटीज़ फॉलो करती हैं, जिसमें 85% रिजर्वेशन दिल्ली कैंडिडेट्स को दी जाती है। तो इस रिजर्वेशन पॉलिसी को भी मैं समझाऊंगा आपको अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे जब आप क्लिक करते हैं एडमिशन में, सारी इन्फॉर्मेशन की ऑफिशियल वेबसाइट से ले रहा हूँ ताकि आप लोगों को कोई भी ऐसा ना लगे कि भाई कुछ भी इधर उधर, क्योंकि गूगल पर हमें अदर अदर सोर्सेज से अलग अलग इन्फॉर्मेशन मिलती है और कोई भी एक्यूरेट नहीं होती। तो सबसे बेस्ट यही है कि भाई वेबसाइट को गो थ्रू करो अच्छे से, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को उनकी वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले एडमिशन के लिए अप्लाई करना होगा सीयूटी के थ्रू, क्योंकि अंडर ग्रेजुएट और पीजी दोनों ही कोर्सेज के अंदर आप लोगों को इनका एंट्रेंस एग्जाम देना होता है। कोर्सेज के बारे में पहले बात कर लेते हैं भाई कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे ऑफर करे जा रहे हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जैसे आप प्रोग्राम पे क्लिक करते हैं वेबसाइट पे, तो ये इनके अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की लिस्ट है, जिसमें आप देख सकते हैं भाई इनके डिफरेंट डिफरेंट कैंपस भी है doctor B R Ambedkar university के अंडर में, जैसे कि करमपुरा कैंपस है। अब यहाँ पे आप लोगों को ये सारे के सारे कोर्सेज करने को मिलेंगे, B Voc accounting and finance, B Voc in early childhood centre, ये कोर्सेज इनके जो है करमपुरा कैंपस में। कश्मीरी गेट कैंपस के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे आपको बीबीए कोर्स भी करने को मिल जाएगा, B honours in psychology भी है, B honours in English, economics, ये सभी कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है। B honours in political science भी आपको देखने को मिल रहा होगा। लोधी रोड कैंपस में आपको इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम देखने को मिल रहा है, ITEP। और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के बारे में बात करें तो भाई Karampura campus, Kashmiri gate campus, सभी कैंपस में इनके जो है जो है मास्टर्स प्रोग्राम करवाए जा रहे हैं। पीएचडी लेवल पे भी, एमफिल पे भी, सब कुछ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे कोर्सेज। तो आपको जैसी रिक्वायरमेंट लग रही है वैसे आप यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड it's your responsibility कि आप पर्टिकुलर जिस भी कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं उसकी कंप्लीट जो है रिसर्च आप लोगों को करनी है, भाई किस किस यूनिवर्सिटी में ये जो कोर्स है ऑफर करा जा रहा है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और इसको स्टार्ट करने से पहले मैं एक और बताना चाहता हूँ, जो स्टूडेंट आगे लॉ करना चाहते हैं उनके लिए भी एक यहाँ पे बहुत ही बढ़िया कोर्स अवेलेबल है, BA in law and politics. बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि भाई ग्रेजुएशन करते हैं फिर एलएलबी के लिए अप्लाई करते हैं, तो क्यों ना ग्रेजुएशन भी आप लोगों को लॉ में करने को मिल जाए। तो यहाँ पे देखिए BA in law and politics काफ़ी अच्छा कोर्स है, आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे की तरफ प्रोसीड करते हैं। जब आप सीयूटी की एप्लीकेशन फिल करना चाहेंगे तो सीयूटी की मेन वेबसाइट पे आपको इस यूनिवर्सिटी का नाम देखने को यहाँ पे मिलेगा, doctor B R Ambedkar university. तो देखिए यहाँ पे इन्होंने हर एक सब्जेक्ट के लिए अपने अलग अलग कॉम्बिनेशंस की रिक्वायरमेंट रखी है, सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट रखी है। तो बैचलर ऑफ बीबीए के कोर्स के लिए इन्होंने इंग्लिश एंड जनरल टेस्ट की डिमांड करी है।
बी वॉक के लिए जनरल टेस्ट मांगा है, बी वॉक के लिए यहाँ पे भी जनरल टेस्ट मांगा है। तो जितने भी कोर्सेज हैं ना भाई, इन्होंने पर्टिकुलरली मेंशन करा है कि आपको हमारे यहाँ पे एडमिशन अगर अप्लाई करना चाहते हो तो आपको हमारी यूनिवर्सिटी का नाम भी मेंशन करना पड़ेगा सीयूटी के एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर, और हमारे जो सब्जेक्ट्स हम रिक्वायरमेंट रख रहे हैं इसके लिए भी आपको यहाँ पे जो है अपनी Eligibility क्राइटेरिया फुलफिल करनी है, और सामने ये जो Eligibility क्राइटेरिया दिया है इसको भी आपको फुलफिल करना होगा। आप अगर इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो और चाहते हो कि भाई किसी पर्टिकुलर कोर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहते हो admission process को लेकर, तो जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, मैं आपके लिए स्पेशली उसके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल कोर्सेज है तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है एक ही वीडियो में ये सारी चीज़ें कवर करना। तो धीरे धीरे करके आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, बस आप मेरे साथ कनेक्टेड रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए फीस स्ट्रक्चर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये इनका अपडेटेड फीस स्ट्रक्चर है BBA का। तो फर्स्ट सेमेस्टर की फीस 51,000 है, तो एक साल की आप लोगों की लगभग एक लाख रुपए जो है फीस जाने वाली है। तो यहाँ पे आपको बस एक फीस स्ट्रक्चर का जरूर फैक्टर देखना है, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं है, ये स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, तो यहाँ पे definitely D in comparison to Delhi university fees में थोड़ा सा हाइप आप लोगों को देखने को मिलेगा। बी इकोनॉमिक्स के लिए यहाँ पे देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली 70,000 पर एनम आप लोगों की फीस स्ट्रक्चर जा रही है, क्योंकि आप इन सभी चीज़ों को भी ऐड करोगे तो आप लोगों का जो है फीस स्ट्रक्चर कहीं ना कहीं राइज हो जाता है। तो ये इनका फीस स्ट्रक्चर है, आप चाहो तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी इन वेबसाइट पर इनकी सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। सीट इंटेक के बारे में बात कर लेते हैं तो बहुत ही लिमिटेड सी सीट्स अवेलेबल है। जी हाँ, ऐसा नहीं है कि बहुत सारी बल्क में आपको सीट्स मिलेगी, हर एक कोर्स के अंदर किसी में 40 सीट्स अवेलेबल है, किसी में 63 सीट्स अवेलेबल है। तो मेक श्योर जब आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने जा रहे हो तो वहाँ पे सीट इंटेक ज़रूर देख लें, जिससे आप लोगों को एक क्लैरिटी मिल जाती है कि भाई अगर मेरा थोड़ा बहुत भी स्कोर ऊपर नीचे होता है तो मेरी कितनी प्रोबेबिलिटी मिलती है यहाँ पे एडमिशन मिलने की। हम यही तो मिस्टेक करते हैं, हम एक यूनिवर्सिटी में इतने डिपेंड हो जाते हैं कि भाई मिलेगा तो मिलेगा, नहीं मिलेगा तो लास्ट तक ट्राई करता रहूँगा और कुछ देखना ही नहीं है। हमें मैक्सिमम ऑप्शन लेके चलना, यही तो एक ब्यूटी है CUET एग्जाम की, आपके पास इतने सारे ऑप्शन है यार एग्जाम देने के लिए, यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करने के लिए, तो उसका कुछ ना कुछ आप लोगों को बेनिफिट जरूर लेना चाहिए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के बारे में बात करें तो 63 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है, और ग्लोबल जो कोर्सेज इनके BA social sciences 63 seats available है। यहाँ पे बीए इंग्लिश ऑनर्स के अंदर आपको 44 सीट्स अवेलेबल है। और ये सामने जो देख रहे हैं ना सीट्स का डिवीजन है, रिजर्वेशन वाइज फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए 8 है, सिंगल चाइल्ड गर्ल के लिए एक सीट यहाँ पर रखी गई है, जैसे कि DTU में होता है। दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी के अंदर भी ऐसी एक जो सीट है child only one child girl student रखा जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे मास्टर्स कोर्सेज के लिए भी सीट इंटेक यहाँ पे दिया हुआ है। और अब बात कर लेते हैं इनका रिजर्वेशन का क्राइटेरिया जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर रहा था उस टाइम पे, कि जो स्टूडेंट होते हैं ना 85% रिजर्वेशन दिल्ली कैंडिडेट्स को दिया जाता है, यानी कि अगर एक क्लास में 100 स्टूडेंट है तो उसमें से 85% जो सीट्स है ना वो दिल्ली कैंडिडेट को दी जाएगी, जिससे क्या हो जाता है कि आप लोगों को जिसका लो स्कोर भी है थोड़ा बहुत दिल्ली के स्टूडेंट का, तो उसको भी एडमिशन ईजिली मिल जाता है in comparison to outside Delhi candidate, क्योंकि उसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम होगी एडमिशन की, क्योंकि भाई दिल्ली गवर्नमेंट है तो वो अपने स्टूडेंट को थोड़े प्रायोरिटी दे रही है यहाँ पे। तो ऐसे हर एक स्टेट की पॉलिसी होती है, ऐसा नहीं कि दिल्ली ऐसा कर रही है। कर्नाटक में जाओगे तो वहाँ की जो है गवर्नमेंट अपने रूल्स रखती है ताकि हर एक स्टेट को अपने अपनी जो है गवर्नमेंट का जो नॉर्म्स है वो अलग अलग हो सकता है। यहाँ पे कोर्सेज के अंदर यहाँ पे एज लिमिट क्राइटेरिया भी दिया हुआ है। बैचलर करने जाओगे तो 17 ईयर से लेकर 25 ईयर्स के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। वोकेशनल कोर्सेज के लिए 17 टू 45 का स्टूडेंट जो है एलिजिबल है। मास्टर प्रोग्राम के लिए 20 टू 35 ईयर का कैंडिडेट जो है एलिजिबल है यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई करने के लिए। और आप अच्छे से डिटेल में इसकी फीस स्ट्रक्चर जानना चाहते हो तो यहाँ से आप इनकी फीस स्ट्रक्चर देख सकते हो। देखिए फर्स्ट सेमेस्टर, ये सेकंड सेमेस्टर, तो पर एनम की भी यहाँ पे फीस मेंशन करी उन्होंने। एमबीए की वन लाख एटी टू थाउजेंड जो है पर एनम फीस स्ट्रक्चर जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को ना फीस स्ट्रक्चर अपने अपने कोर्स का देख लेना है, सब कुछ इनके ब्रोशर के अंदर अवेलेबल है, जिससे आपको एक ऑथेंटिकेट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अभी मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस और सिंप्लीफाई करके बताऊंगा ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। आगे प्रोसीड करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इसके एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, इस यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट कर रहे हैं, तो आज ही डाउनलोड कर लीजिए Higher Education की एप्लीकेशन। इसमें हम डेली लाइव क्लासेस के थ्रू आप लोगों की प्रिपरेशन करा रहे हैं। इसमें सिर्फ आपको प्रिपरेशन नहीं मिलती, इसमें आपको मेंटरशिप भी मिलती है, आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिलती है, आपको किस किस डोमेन की प्रिपरेशन करनी है, कौन से बेस्ट कॉम्बिनेशन है आप लोगों के लिए, जिसके थ्रू आप अपने पर्टिकुलर कोर्स के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर रहा है तो वो बस एक सीयूटी को एग्जाम की तरह लेकर चल रहा है, वो ये नहीं देख रहा कि भाई मेरे को कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है सीयूटी के थ्रू, मेरे लिए कौन सा बेस्ट सब्जेक्ट है इस कोर्स में एडमिशन, पर्टिकुलर कोर्स में यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए, मेरे को अपने किस सब्जेक्ट पर ज़्यादा मेहनत करनी है जिससे मेरी एक मेरिट अच्छी बन के आ जाए। ये सभी फैक्टर्स आप लोगों को सोचने पड़ेंगे। सिर्फ सीयूटी की बहती गंगा में मत जाओ कि भाई मेरा दोस्त देगा, सब सबको देना पड़ेगा, कंपलसरी हो गया है यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए देना ही पड़ेगा। इसको बर्डन मत बनाओ, play with this entrance exam. आप लोगों को एंजॉय करना है इस Eligibility क्राइटेरिया को लेके, पैटर्न्स को लेके, नए एग्जाम का जो एक नया माहौल बना है इसको एंजॉय करना है। एंजॉय क्यों करना है? पहले वो स्टूडेंट जिसके फिफ्टी परसेंट आते थे क्लास ट्वेल्थ में, सिक्सटी परसेंट आते थे, उस बेचारे की हिम्मत नहीं होती थी इन यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करने के लिए। पहले इस यूनिवर्सिटी के अंदर भी मेरिट बेस्ड एडमिशन हुआ करते थे। आज की डेट में आज की डेट में आपके पास एक अपॉर्चुनिटी तो आई है कि मैं यहाँ पे अपने खुद की मेहनत के दम पे भी जा सकता हूँ, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें पढ़ के, लॉजिक्स पढ़ के भी जा सकता हूँ, सिर्फ रट्टाफिकेशन ही नहीं चलेगा। अब अब आप logical reasoning, English language, aptitude की प्रिपरेशन करके इन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। सो, आप लोग प्लीज़ अपने ऊपर ध्यान दीजिए और डाउनलोड करिए Higher Education की एप्लीकेशन। मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, मेरे साथ जुड़िए, आप लोगों को पूरी पूरी गाइडेंस मिलेगी। दिल्ली में क्या किसी भी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हो, आपको लास्ट तक असिस्टेंस मिलती है, जब तक लास्ट इन द सेंस जब तक आप अपने कॉलेज में जाना स्टार्ट ना कर दो, ठीक है। और मैंने नीचे आप लोगों को कमेंट सेक्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर भी पिन कर दिया, इसके थ्रू आप मेरे साथ जुड़ के अपनी सारी क्वेरीज जो है क्लियर कर सकते हैं। चलिए मैं एडमिशन प्रोसेस को थोड़ा सा समराइज कर देता हूँ यहाँ पे, ताकि आप लोगों को डाउट सारे के सारे क्लियर हो जाए। स्टेप नंबर वन आपका क्या होगा, फिलिंग CUET application form. वहाँ पे आपको इस यूनिवर्सिटी का नेम मेंशन करना है, doctor B R Ambedkar university का नेम मेंशन करना है।
कोर्स सेलेक्ट करना है, किस कोर्स में अप्लाई कर रहे हो, उस कोर्स में कौन से डोमेन्स मांगे जा रहे हैं, वो डोमेन्स का आप सिलेक्शन करेंगे, ठीक है। डोमेन्स के लिए प्रिपरेशन करेंगे, प्रिपरेशन करके एक अच्छा स्कोर बनाएंगे, मेरिट बनाएंगे। देन आपको जो है doctor B R Ambedkar university की जो है क्या करनी है, पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन करोगे उसके बाद कट ऑफ रिलीज़ होंगी। अगर आपके अच्छे स्कोर आए हैं, मेरिट आए हैं, आपने प्रोग्राम नंबर वन को ऊपर रखा है, टू को रखा है, थ्री को रखा है, यानी कि हर एक प्रोग्राम के लिए अलग फीस लगती है, ये भी ध्यान रखना डॉक्टर बी आर अंबेडकर के एप्लीकेशन फॉर्म में पर्टिकुलरली हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग फीस लगती है, कोर्स के लिए लगती है। तो अगर आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो इस कोर्स के अंदर आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है doctor B R Ambedkar university में पढ़ रहे हैं एंड uh, उनके साथ भी मैं आप लोगों को ज़रूर कनेक्ट करवाऊंगा बहुत ही जल्दी अपने चैनल पे। तो uh, बस आप बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। तो ये प्रोसेस होने वाला है आप लोगों का। सारी की सारी कहानी कहाँ से शुरू हो रही है, फिलिंग CUET application form से, पर्टिकुलरली कोर्स में जिसमें अप्लाई कर रहे हो उसके लिए कौन कौन से डोमेन है। अब ऐसा नहीं है कि इस डोमेन के बेसिस पर आप इसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करोगे, इसके अलावा आपके पास मोर देन हंड्रेड यूनिवर्सिटीज अप्लाई करने के लिए। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, मेहनत करनी है, मेहनत करोगे फल ज़रूर मिलेगा, लेकिन सिर्फ धक्का मार के मेहनत नहीं करनी, स्मार्ट वर्क करना है आपको। स्मार्ट वर्क, स्मार्ट वर्क से ही आप लोगों को अचीवमेंट मिलने वाली है आने वाले टाइम के अंदर। तो मिल रहे हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.